नमस्कार साथियों, zumaxaa channel में आपका स्वागत है। क्या आपने कभी सोचा है आपके घर की जितनी भी मशीनें हैं आपस में बात कर सकती हैं? जैसे आपके घर के जितने भी ह्यूमंस हैं वो आपस में बात करते हैं, एक दूसरे को मैसेज भेजते हैं, उसी तरीके से आपके टीवी, फ्रिज, आपकी स्मार्ट वॉच आदि एक दूसरे से बात कर सकती हैं, एक दूसरे को मैसेज भेज सकती हैं। क्या आपके हाथ में जो आपने स्मार्ट वॉच पहन रखी है, आपका ब्लड प्रेशर बढ़ने पर क्या वो आपके डॉक्टर को मैसेज भेज सकती है? क्या ये जितनी भी बातें मैं कर रहा हूँ, क्या यह संभव है? हाँ जी, यह संभव है, 5G के माध्यम से संभव है, जिसके बारे में आज अपन बात करेंगे, इसलिए आखिरी तक जरूर बने रहिएगा। देखिए अभी हाल ही में क्या हुआ है, union finance minister Nirmala Sitharaman ji ने ये कहा है कि भारत का जो 5G है वो कंप्लीटली इंडिजीनियस है, except for some critical parts. क्या हुआ है, हाल ही में अपन ने अपना 5G बनाया है, उसके लिए जो क्रिटिकल पार्ट्स है बस वो अपन ने क्या किए हैं, साउथ कोरिया से इंपोर्ट किए, बाकी पूरा का पूरा काम और पूरी की पूरी चीजें अपन ने भारत में अपने घर में ही बनाई है। ऐसा उन्होंने कहा, कहाँ कहा है, तो Johns Hopkins school of advance international studies के दौरान एक इंटरेक्शन के दौरान ये बात उन्होंने कही है। उन्होंने ये भी कहा है India is ready to share the 5G technology with other country as well. जैसा कि आपको मालूम होगा कि भारत वसुधैव कुटुंबकम पर विश्वास करता है, सबको आगे लेकर चलने पर विश्वास करता है, इसलिए अपन अपनी 5G technology बाकी देशों के साथ भी शेयर करेंगे, उन्होंने ऐसा कहा है। आप यहाँ हिंदी में भी देख सकते हैं। अब अपन बात करते हैं कि ये जो 5G technology है इसकी शुरुआत कहाँ से हुई, तो माननीय प्रधानमंत्री जी ने इसको लॉन्च किया था 5G technology को अर्लियर दिस मंथ। कहाँ पे किया था, इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2022 में किया था। वो कहाँ पे संपन्न हुई थी, तो न्यू दिल्ली में संपन्न हुई थी। तो अभी 5G सर्विसेज की स्टार्ट किसने किया, तो भारती एयरटेल ने किया है। 8 सिटीज में 5G सर्विसेज प्रोवाइड कराई जा रही है। उन 8 सिटी में दिल्ली, मुंबई, वाराणसी, बेंगलुरु आदि आते हैं। आप यहाँ इंग्लिश में देख सकते हैं या हिंदी में भी देखा जा सकता है। अब देखिए क्या कहा माननीय प्रधानमंत्री जी ने, उनने कहा कि जो 5G है वो can enable billions of connected device to share data in real time. जैसा मैंने आपको बताया कि मशीनें आपस में बात कर सकती हैं, रियल टाइम में एक दूसरे को मैसेज और डेटा शेयर कर सकती हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि जो 5G है वो कहीं ना कहीं क्या है, 4G से मच मोर फास्टर है और लैग फ्री कनेक्टिविटी प्रदान करता है। और जब ये चीज संभव हो जाएगी तो आप समझ लीजिए कि हिसाब से क्रांति आ जाएगी। क्रांति हेल्थ केयर में आ जाएगी, एजुकेशन में आ जाएगी, एग्रीकल्चर में आ जाएगी, डिजास्टर मॉनिटरिंग में आ जाएगी। कैसे आ जाएगी, तो जो टेलीमेडिसिन जैसी सुविधाएं हैं वो दूर दराज के क्षेत्र में पहुंचाई जा सकती हैं, है ना। एग्रीकल्चर में स्मार्ट एग्रीकल्चर का कॉन्सेप्ट आ सकता है। डिजास्टर के समय बहुत अच्छे से मैनेजमेंट किया जा सकता है क्योंकि रियल टाइम में डेटा शेयर होगा। तो आपको ये ध्यान रखना है, यहाँ आप हिंदी में देख सकते हैं। अब देखिए 5G टेक्नोलॉजी के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए जैसे आपके मोबाइल में आप अभी 4G यूज कर रहे हो, कर रहे होंगे, आगे 5G करेंगे, इससे पहले आप 2G 3G करते थे, तो ये सब क्या है, तो देखिए 5G fifth generation mobile network है। क्या होता है, हर जनरेशन जैसे 1G में जो फीचर्स थे उससे अच्छे अपडेटेड फीचर, ज्यादा फास्टर फीचर 2G में आए, फिर 3G में, फिर फोर जी, 4G में। जैसे 1G में इंटरनेट नहीं था, 2G 3G के आसपास इंटरनेट आया, 4G में स्पीड और बढ़ी, और 5G में तो अब स्पीड बहुत ही ज्यादा बढ़ जाएगी। कितनी बढ़ जाएगी, तो इसका हाई बैंड स्पेक्ट्रम होगा 5G, और इसकी जो स्पीड टेस्ट की गई है वो 20 गीगाबिट्स पर सेकंड होगी, जबकि 4G में आपको कितनी मिलती थी, 1 गीगाबिट्स पर सेकंड मिलती थी। और 5G क्या संपन्न कर सकता है, 5G सबको वर्चुअली कनेक्ट कर सकता है, एवरीवन एंड एवरीथिंग। इससे क्या होगा, सारी मशीनें, सारे ऑब्जेक्ट, सारे डिवाइस क्या होगा, आपस में वर्चुअली कनेक्ट हो जाएंगे, एक दूसरे को मैसेज भेज पाएंगे, जिससे अपन क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा टेक्नोलॉजी का उपयोग कर पाएंगे और समाज का विकास कर पाएंगे। यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं।
अब अपन बात करते हैं इसके क्या बेनिफिट्स होंगे। बेनिफिट जैसे मैंने आपको बता दिए, internet of things. Internet of things क्या होता है, मशीनें आपस में बात करती हैं। तो मैंने जैसे बताया कि मशीन टू मशीन कम्युनिकेशन हो पाएगा। आपके घर में जैसे आपने घर से निकले तो आपकी स्मार्ट वॉच बता देगी आपके घर की लाइटें बंद हो जाएंगी, आप घर आने वाले होंगे आपके घर की लाइटें ऑटोमेटिक चालू हो जाएंगी, आपको स्विच दबाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपके घर में ये सारी चीजें हो जाएंगी। आपके फ्रिज में यदि कोई सामान खत्म हो गया तो उसका मैसेज आपको पहुंच जाएगा। इस तरीके की चीजें संपन्न हो सकेंगी। अल्ट्रा लो लेटेंसी ऑफर्ड करता है 5G। इसका क्या मतलब है, तो जो आप देखेंगे जैसे कि क्या होता है, फॉर एग्जांपल सोर्स से डेस्टिनेशन, आप कोई मूवी को डाउनलोड करते हैं तो उसमें कितना टाइम लगता है, जितना टाइम लगता है वो टाइम कम हो जाएगा, लेटेंसी कम हो जाएगी। क्या कम हो जाएगी, सोर्स से डेस्टिनेशन डेटा पहुंचने में बहुत कम समय लगेगा। और वहीं 5G क्या करेगा, इस तरीके की यदि मशीनें आ जाएंगी जो मशीन टू मशीन कम्युनिकेशन करेगी तो इससे क्या होगा, प्रोडक्शन बढ़ जाएगा, जीडीपी बढ़ जाएगी और देश की जो अर्थव्यवस्था 1 ट्रिलियन पहुंचाना है इंडिया को 2035 तक, उसको पहुंचाने में मदद मिलेगी। तो इस तरीके के अनेकों क्या है इसके फायदे हैं, यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं। इसी तरीके से बहुत सारे चैलेंजेस हैं, आपको मालूम है डिजिटल डिवाइड है, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा, तो बहुत सारी चीजें हैं। तो आई होप आपको 5G समझ आया होगा। आपको हमसे कांटेक्ट करना है तो ये हमारी डिटेल दी गई है, आप इन डिटेल पे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको वीडियो पसंद आया लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you, thanks for watching.